हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel S B farm Bilaspur में। आज मैं आपको अपने अजोला की खेती की कंप्लीट जानकारी दूंगा, तो वीडियो में अंत तक बने रहे जिससे आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो। सबसे पहले हमको जगह का सिलेक्शन सही करना है, छांवदार जगह लेना है जिसमें कम से कम हमारा पचास परसेंट धूप से बचत हो सके, तो जहाँ पर बड़े बड़े पेड़ हो उस जगह का चुनाव करें। उसके लिए देख सकते हैं आप मेरे स्क्रीन पर दिखाया हुआ है। इस तरीके से ज़मीन को समतल करेंगे। समतल करके जो हमारी छांवदार जगह है वहाँ पर लगभग लगभग हम एक फीट इसमें पानी भरेंगे। वाटर का जो डेप्थ है वो एक फीट होना चाहिए, ज़्यादा एकदम गहरा हमको तालाब नहीं बनाना है। एक फीट पानी रुक जाए जहाँ पर हमको उस जगह का चुनाव करना है। आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर ये दो सौ फुट बाई दो सौ फुट की जगह मैंने ली हुई है। उसके बाद देखिए हमारे इनिशियल स्टेज में हमने पानी भर दिया है और पानी भरने के बाद इसमें हमने दस किलो अजोला जो है, ताज़ा अजोला हमको यहीं सरकारी नर्सरी से मिल गया, उसे ला करके हमने इसमें डाला है और उसे एक महीने तक का छोड़ देंगे। हर सप्ताह जो है उसमें हम खाद ऐड करेंगे। शुरू के टाइम में पानी भरने के साथ हमको चार ट्रॉली गाय का गोबर डालना है या भैंस का जो भी गोबर हो, ताज़ा गोबर डालना है। उसके साथ साथ हमें दो बैग सिंगल सुपर फास्फेट को अच्छे से घोल करके सब तरफ छिड़काव करना है। पूरे तालाब में छिड़काव करने के बाद उसमें हम अच्छे तरीके से पानी को मिक्स कर देंगे थोड़ा सा और उसमें दस किलो अजोला ऐड कर देंगे। और अजे अजोले को अच्छे से हर तरफ फैलाने के बाद उसे हम हर हफ्ते हफ्ते में बीस किलो उसमें सिंगल सुपर फास्फेट ऐड करते रहेंगे। आप देख सकते हैं एक महीने के बाद जो मेरा हार्वेस्टिंग शुरू किया है वो मुझे पर डे का डेढ़ सौ किलो फ्रेश अजोला मिलता है। सेमी ड्राई स्टेज में हम उसे मुर्गियों को देते हैं। उसके लिए हमें चाहिए कि हम अजोला को जैसे आज निकाल रहे हैं तो इसको आज ही ना खिला करके इसको अगले दिन दे और इसको छाँव में सुखाए, कभी भी धूप में अजोले को ना सुखाए। और कैरेट में निकालने के बाद पानी जब इसका अच्छे तरीके से निकल जाए तो उसको सैनिटाइज़ कर ले अच्छे से, उसमें पानी मार के उसको धो ले। उसके अलावा कोई और सैनिटाइज़र तो मैं यूज़ नहीं करता हूँ। उसके लिए अपन यही कर सकते हैं कि उसको अच्छे से पानी निकाल के धो दें और एक दिन तक उसे ऐसे ही रख दें। ध्यान ये रहे कि हम इसमें मुर्गी खाद नहीं डालेंगे। मुर्गी खाद डालने से मुर्गियों में बीमारी लगने का डर रहेगा, क्योंकि हम इसे मुर्गियों को ही देंगे।
तो गाय का गोबर ही डालना है खाद के रूप में और सिंगल सुपर फास्फेट को। उसके बाद जो है ये मेरा पर डे का डेढ़ सौ किलो का प्रोडक्शन है। आपका सॉइल कैसा है, एटमॉस्फेयर कैसा है, उसके ऊपर ये डिपेंड करता है, मगर ये बहुत सस्ता पड़ता है। ये मेरे को जो चारा है ये बीस पैसा मात्र इसकी कॉस्टिंग आती है। जो इसका खाद का जो खर्च है वो सिर्फ बीस पैसा आता है। वो कैसे आपको मैं बताता हूँ कि हर हफ्ते मैं इसमें बीस किलो सुपर फास्फेट डालता हूँ। एक बैग सुपर फास्फेट पचास किलो का जो बैग है वो आता है पाँच सौ रुपये का हमारे यहाँ। तो दो सौ रुपये मेरे को हफ्ते में खर्च है और एक हज़ार पचास किलो मेरा पर वीक का इसमें हार्वेस्टिंग है। तो ये मेरे को बीस पैसे की कॉस्टिंग पे इतना बढ़िया शुद्ध चारा मिल रहा है जिसमें अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन और न्यूट्रिशन मेरे मुझे मेरी मुर्गियों को प्राप्त होता है। तो आप भी अपने यहाँ अजोला को ज़रूर ट्राई करें और कुछ जानकारी प्राप्त करना हो तो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर ज़रूर करें, और ताकि आपको जब भी मैं कुछ नया नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए, नए वीडियो जब भी मैं कुछ डालूँ तो। और चैनल के साथ बने रहिए। धन्यवाद।
दे चल। हम्म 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 इधर ही ले आना दूसरा तसला भी।